तो इस पालक के नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बंच पालक लेनी है। इसे गर्म पानी में डालकर इसे पाँच मिनट उबाल लेना है। अब इसे डालेंगे हम ग्राइंडर जार में। अब डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, साथ ही डालेंगे एक चम्मच लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, थोड़ी सी डालेंगे हरी धनिया, स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच तेल और एक कप पानी डालकर हमें इसकी स्मूथ पेस्ट होने तक इसे ब्लेंड करना है। जैसे ये पेस्ट बन जाएगा हमें इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करना है। थोड़ी सी डालेंगे चिली फ्लेक्स और इसे मिक्स करना है। अब नॉनस्टिक पैन को थोड़ा सा ग्रीस कर लेना है और इसमें हमें ये बैटर डालकर थोड़ा सा फैलाना है। अब इसे हमें अलटते पलटते इसे सेकना है और ये देखिए ये पालक का चीला बिल्कुल गुब्बारों की तरह फूलने लगेगा और टेस्ट में भी अच्छा है और साथ ही ये हेल्दी भी बहुत है, है ना। बिल्कुल गुब्बारों की तरह फुला फुला ये पालक का चीला, तो ये हेल्दी भी बहुत है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तो सुबह सुबह आप बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। तो कैसे लगी ये रेसिपी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।